नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है देव सलोनी और आज मैं दोबारा आप सभी के सामने एक नई यूट्यूब वीडियो लेकर आया हूँ। आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर के अंदर या फिर अपने mobile के अंदर अगर आपको कोई भी pdf file word में convert करनी है, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के या फिर बिना गूगल पे सर्च किए, तो आपको कैसे करनी है। बिल्कुल आसान तरीका है, ना किसी ऐप की ज़रूरत है, ना किसी दूसरी पर्टिकुलर वेबसाइट की ज़रूरत है। मैं आपको सीधा सीधा तरीका बताऊंगा और बिल्कुल आसान सेफ तरीका है। आपके डॉक्यूमेंट को कहीं पे भी अपलोड या नहीं किया जाएगा ऐसी वेबसाइट पे जहाँ पे आपको कोई परेशानी हो। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। ये मैं अपने लैपटॉप में कर रहा हूँ, ये सेम तरीका आप अपने mobile पे भी कर सकते हो। उसके लिए आपको गूगल क्रोम के अंदर जाना होगा। तो आपके अगर लैपटॉप के अंदर जैसे ये pdf file है मेरी, तो इसके लिए मेरे को एक अलग से software डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर आपके लैपटॉप की रैम कम है या आपके लैपटॉप में स्पेस ज़्यादा नहीं है तो आपको इसमें प्रॉब्लम होगी software डाउनलोड करने में। इसलिए मैं आपको सीधा सीधा तरीका बताऊंगा। आपको क्या करना है, आपको जाना है गूगल पे, वेबसाइट के बारे में नहीं बता रहा मैं। तो अभी आपको यहाँ पे जाना है, गूगल की जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो गूगल की ऐप्स हैं, उनमें जाना है और आपको यहाँ ड्राइव में जाना है। ड्राइव में जैसे ही आप जाओगे तो आपको यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी जो भी फाइल है जो आपको convert करनी है, हम उस फाइल को यहाँ पे अपलोड कर देंगे। ये हमारी एक pdf की फ़ाइल है जो मैंने यहाँ पे पहले से ही pdf लिख के रख रखी है। तो ये हमारी pdf की फ़ाइल है, मैं इसको अपलोड कर देता हूँ इसके ऊपर। जैसे अपलोड होएगी तो यहाँ से pdf शो होने लग जाएगी। तो अभी जो गूगल का नया अपडेट आया है उसके बाद से जैसे ही आप इसको ओपन करोगे तो ओपन विद आएगा यहाँ पे कि ओपन कैसे करनी है आपको, डॉक्यूमेंट में ही ओपन करनी है, डॉक्स में ओपन करनी है। तो आप सिंपली यहाँ से डॉक्स पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इसको डॉक्स पे क्लिक करोगे तो ये आपकी pdf से word में convert हो चुकी है फाइल। अब आप इसको जहाँ से भी यूज करना चाहो तो आप वो चीज़ें इसकी यहाँ पे यूज कर सकते हो। जो भी आपको इसके अंदर ऐड करना है वो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। इसको जब भी आपको किसी को शेयर करना है या आपको कुछ भी बोल्ड करना है या कुछ भी, जितने भी यहाँ पे आपको फीचर्स ऊपर दिखाई दे रहे हैं, ये सारे फीचर्स आप इसमें यूज कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे फाइल पे जाना है। जब भी आपका डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको अगर ये ईमेल करना है किसी को तो यहाँ पे आप ईमेल कर सकते हो। इसको डायरेक्ट डाउनलोड करना है अगर आप चाहते हो कि आपको ये ऑफलाइन ही edit करना है या इन फ्यूचर आपको चाहिए ये, तो आप यहाँ पे डाउनलोड माइक्रोसॉफ्ट में या फिर दोबारा से आपका edit करने के बाद pdf में अगर डाउनलोड करना है तो pdf में भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ से हम फिलहाल माइक्रोसॉफ्ट में इसको डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपकी ये फाइल यहाँ पे दोबारा microsoft word में डाउनलोड हो जाएगी। तो उसके बाद जब भी आपको ये यूज़ करनी है तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड से ओपन करके जो भी आपको इसके अंदर एडिटिंग करनी है अपने microsoft word में तो आप इसको edit कर सकते हो। जब भी आपको इन फ्यूचर चाहिए तो यहाँ से आप इसको एज ए pdf भी सेव कर सकते हो और एज ए डॉक्यूमेंट भी सेव कर सकते हो। तो I hope इससे आसान तरीका मेरे को तो नहीं लगता कोई भी होगा, क्योंकि ये बिल्कुल सेफ तरीका है और आपका कहीं पे भी कोई वेबसाइट ओपन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप कोई वेबसाइट ओपन करोगे तो बहुत सारी ऐड आएंगे, उनके बाद आपका convert होता रहेगा होता रहेगा, उसमें भी कई बार वो पेड सब्सक्रिप्शन मांगते हैं। और अगर आपको कोई software डाउनलोड करना है तो उसके लिए भी आपको अपने लैपटॉप के अंदर स्पेस चाहिए।
तो इसमें आपकी दोनों चीज़ों की बचत है। तो आप ये तरीका यूज कर सकते हैं, सबसे आसान तरीका मेरे को लगा। आई होप आप लोगों को ये चीज़ समझ आ गई होगी और ये बिल्कुल आसान तरीका है, सबसे आसान और मेरे को सेफ तरीका यही लगा। उसके अलावा और भी बहुत सारी ऐप्स हैं और जो बहुत सारी वेबसाइट हैं जो आपके डॉक्यूमेंट को pdf में और pdf को डॉक्यूमेंट में convert करती है, लेकिन मेरे को ये सबसे ज़्यादा सेफ लगी। आप इसको यूज़ कीजिए, बिल्कुल आसान है, गूगल का प्रोडक्ट है, तो आपके लिए काफ़ी सेफ भी रहेगा और सिंपल भी रहेगा और इसके थ्रू आप शेयर भी इसको कर सकते हो आसानी से। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।